दोस्तों 1526 में फरगना, जो कि उज्बेकिस्तान में एक छोटी सी जगह है, वहां के शासक बाबर के द्वारा हमला किया जाता है Delhi सल्तनत पर। Delhi सल्तनत पर शासन कर रहे सुल्तान इब्राहिम लोदी और उसकी लड़खड़ाती हुई सेनाएं इसका सामना नहीं कर पाती हैं और पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर के द्वारा हरा दिया जाता है Delhi सल्तनत के आखिरी सुल्तान इब्राहिम लोदी को, और इसी के साथ भारत में शुरुआत होती है मुगल शासन की। स्वागत है आप सभी लोगों का STEP UP IAS द्वारा संचालित Prelims Smasher Series में। आज हम Art and Culture का पंद्रहवां लेक्चर कंटिन्यू करेंगे। तो आइए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं, हमने पूरे सिलेबस को दो हिस्सों में डिवाइड किया है, इंडियन आर्ट और इंडियन कल्चर। इंडियन आर्ट को फर्दर दो पार्ट्स में क्लासीफाई किया गया है, परफॉर्मिंग आर्ट जिसे हम कवर कर चुके हैं और विजुअल आर्ट जिसमें हम इस समय Architecture और Sculpture दोनों को एक साथ कवर कर रहे हैं। अगर हम बात करें इंडियन Architecture की तो उसे हमने तीन फेजेस में क्लासीफाई किया था। एंशिएंट इंडिया जिसे हम पूरा कवर कर चुके हैं, Medieval India जिसमें हम Delhi सल्तनत पर चर्चा कर चुके हैं, और आज की जो हमारी विषय वस्तु है वो है Mughal Art, जिस पर आज हम इस लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। और जो हमारा अगला लेक्चर होगा वो होगा मॉडर्न आर्ट पे। देखिए, Mughal Art में आज जो हमें डिस्कस करना है वो कई सारी इस डायनेस्टी में जो कई सारे रूलर्स आए उनके समय में Architecture कैसे डेवलप हुआ, उसी के दौरान हम चर्चा करेंगे। तो पहले हम बाबर के बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम हुमायूं के बात, बारे में बात करेंगे। लेकिन हुमायूं के बाद अकबर पर जाने से पहले पंद्रह सालों तक सूर डायनेस्टी ने शासन किया इस पूरी लोकेशन पर नॉर्थ इंडिया में। तो हम शेर शाह सूरी के बारे में भी बात करेंगे। उसके बाद अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब के समय में हुए आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट के बारे में इस लेक्चर में चर्चा की जाएगी। देखिए दोस्तों, ये है इंस्टीट्यूशनल इंफॉर्मेशन। आप हमें पर्सनल गाइडेंस के प्रोग्राम के लिए भी अप्रोच कर सकते हैं, जहां पर आप एक एक्सपीरियंस कोच के सुपरविजन में अपनी तैयारी करते हैं। इंटेंस राइटिंग प्रैक्टिस करवाई जाती है, प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट करवाया जाता है through a kind of time management diary. Prelims और मेंस की टेस्ट सीरीज आपकी इस प्रोग्राम का हिस्सा होती है। इसके अलावा कुछ और भी टेस्ट होते हैं like oral test, group test और इंस्टेंट टेस्ट, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। ये है कोर्स डायरी जिस पर आपको काम करना होता है, और ये है टाइम मैनेजमेंट डायरी जिसे आपसे उम्मीद की जाती है कि आप रेगुलरली फिल करेंगे और कोच इसे डेली बेसिस पर इंस्पेक्ट करते हैं, ये जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर आपकी तैयारी चल कैसी रही है। फर्दर डिटेल्स के लिए आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Mughal Architecture की। देखिए, इंडो मुस्लिम Architecture को एक स्ट्राइकिंग इंप्रूवमेंट मिला जब मुगल्स इंडिया में एंट्री करते हैं, क्योंकि उन्होंने लोदी पीरियड के दौरान जो आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट डिक्लाइन पे था उसको फिर से उठाया और आगे बढ़ाया। Delhi सल्तनत के सुल्तानों से इतर मुगलों ने एक मिक्स स्टाइल का प्रयोग किया, जिसमें लोकल पॉपुलेशन जो स्टाइल उपयोग में लाती थी या फिर राजपूत प्रोविंसेस में जिस स्टाइल को प्रयोग किया जाता था उस स्टाइल को मुगलों ने अपनी स्टाइल के साथ मिक्स कर दिया। अकबर ने जो पॉलिसी अपनाई that was the policy of conciliation, जिसमें वो ऐसा मानते थे कि वो अपनी सभी हिंदू प्रजा के साथ सुख और शांति से रहेंगे, इसीलिए उन्होंने दीन इलाही धर्म को भी संचालित करने का प्रयास किया।
जिसमें सभी धर्मों से कुछ अच्छी बातों को संग्रहित किया गया था। जहांगीर भी बाई ब्लड हाफ हिंदू थे, क्योंकि उनकी मां जोधाबाई एक राजपूत प्रिंसेस थी। शाहजहां ने भी टॉलरेंस की पॉलिसी को अपनाया और हिंदुओं के प्रति रेस्पेक्ट को शो किया। मुगल एम्पायर के समय में जैसे जैसे मुगल एम्पायर ग्रो होता गया, वैसे वैसे Mughal Architecture भी अपनी पीक पर पहुंचा और कई सारे राजाओं ने तो इसे बहुत ही ऊंचाइयों तक पहुंचाया। देखिए, औरंगजेब जो कि रेडिकल पॉलिसी को अपनाता था, उसका ये मानना था कि किसी भी तरीके की जो पॉलिसीज उसके एंसेस्टर्स के द्वारा अपनाई गई, आर्ट या फिर Architecture को बढ़ावा दिया गया, ये इस्लाम के खिलाफ है। इसलिए औरंगजेब के समय में जो Architecture था वो मुगल एम्पायर में नीचे की ओर गया, उसमें गिरावट देखने को मिली। ये सारी बातें तो Mughal Architecture के बारे में हमने करी। अब आइए शुरुआत करते हैं बाबर से। बाबर, जैसा कि हमने शुरुआत में बात की कि 1526 में Delhi सल्तनत के आखिरी सुल्तान इब्राहिम लोदी को हराकर भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना करता है। लेकिन 26 से 30 के बीच में लगातार वो चार लड़ाइयों में जूझा रहा, लड़ता रहा। बहुत विशेष समय मिल नहीं पाया बाबर को कि वो कोई यहाँ पर आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट कर पाता। बहुत कम समय तक शासन किया बाबर ने भारत में, लेकिन चार सालों के स्पैन में जो उसने कुछ काम किए वो थे गार्डन्स। बगीचों का बहुत ही शौकीन था बाबर, तो उसने कुछ बगीचे बनवाए और जो कुछ Architecture हमें मिलता है वो उन्हीं बगीचों में मिलता है। जैसे कि काबुली बाग बनाया गया पानीपत में, तो वहां पर हमें एक मॉस्क, एक मस्जिद देखने को मिलती है। वैसे ही हमें जामी मस्जिद देखने को मिलती है संभल में, जो कि Delhi के नज़दीक में ही एक जगह है, काफ़ी सिग्निफिकेंट प्लेस है हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आप यहाँ पर मॉस्क को देख सकते हैं जो कि काबुली बाग में बनाई गई। यहाँ पर लाल बलुए पत्थर का प्रयोग किया गया है, रेड सैंडस्टोन का प्रयोग किया गया है, जिसे आप अभी भी देख सकते हैं, ठीक है। और बाकी ये जो मस्जिद है दैट इज जामी मस्जिद, जिसे Delhi के नज़दीक संभल में बाबर के द्वारा बनवाया गया था। तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हुमायूं की। हुमायूं ने शासन किया 1530 से 1540 तक, उसके बाद 1555 से 1556 तक। आखिर ये दो टाइम स्पैन क्यों बताए जा रहे हैं? क्योंकि देखिए 1530 में जब बाबर के बाद सत्ता हुमायूं को मिली तो हुमायूं थोड़ा उदार दिल था, ऐसा माना जाता है इतिहासकारों के द्वारा। उसने अपनी सत्ता का विभाजन किया अपने भाइयों के बीच में। कुछ लोग, कुछ इतिहासकारों का मानना है कि ये उसकी बड़ी भूल थी, क्योंकि जब कोई बाहरी हमला हुमायूं के ऊपर हुआ तो कभी भी उसके भाइयों ने उसका साथ नहीं दिया। फिर हुमायूं की जो एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिटी थी वो कहीं ना कहीं कमजोर थी, इस वजह से हुमायूं मुगल साम्राज्य को बांध नहीं पाया और एक अफगान शासक शेर शाह सूरी ने अपने हमलों को जारी रखा। उसने एक झटके में जो बंगाल का एरिया था उस पर कब्जा कर लिया और 1939 में उसने चैलेंज किया हुमायूं को चौसा के वॉर में। चौसा के वॉर में हुमायूं की हार होती है और इस हार के बाद हुमायूं अपने आप को संभाल नहीं पाता है। हालांकि फिर भी वो इंडिया में था, उसने फिर एक बार अटैक किया शेरशाह सूरी के ऊपर, लेकिन कन्नौज की लोकेशन पर एक बार फिर हुमायूं को हराया गया शेरशाह सूरी के द्वारा और उसके बाद अंततः हुमायूं को भारत को छोड़कर भागना पड़ा और पर्सिया जाना पड़ा। इस दौरान शेरशाह सूरी ने सूर वंश की स्थापना की। शेरशाह सूरी ने सक्सेसफुली पांच सालों तक रूल किया और कई सारे अच्छे काम किए, उस पर हम आगे चर्चा करेंगे। हालांकि अभी हम यहाँ हुमायूं की बात कर रहे हैं। हुमायूं फिर से वापस लौट कर आता है 1555 में और हमला करता है सूर वंश पे।
शेरशाह सूरी की जो मौत है वो पांच साल बाद 1545 में हो चुकी थी और बाद के जो सूर शासक थे, अफगान शासक थे, वो इतने शक्तिशाली नहीं थे कि इस पूरे साम्राज्य को संभाल पाते। हुमायूं उनसे साम्राज्य को वापस छीनता है। हालांकि एक साल बाद ही हुमायूं की मृत्यु हो जाती है। देखिए, हुमायूं ने उस दौरान अपने 10 सालों के शासन के दौरान एक सिटी को स्टैब्लिश करने का प्रयास किया, दैट वाज दीन पनाह। हालांकि वो उस सिटी को कंप्लीट नहीं कर पाया, उसके दौरान ही, उसके बीच में ही उसे भारत छोड़कर जाना पड़ा। The first distinct example of proper Mughal architecture is the tomb of Humayun. देखिए, एक जो प्रॉपर आपको Mughal Architecture की झलक मिलेगी वो हुमायूं के टॉम्ब में मिलेगी, जो कि उनकी विधवा बेघा बेगम के द्वारा बनवाया गया था। यहां पर देखिए, जो जहांगीर का म्यूजोलियम है यानी मकबरा है शाहदरा लाहौर में, काफी मिलता जुलता है हुमायूं का मकबरा उससे, और आप इसे ताजमहल का प्रिकर्सर भी कह सकते हैं, क्योंकि आगरा में जो ताजमहल बनाया गया है उसकी आकृति जो मकबरा है हुमायूं का उससे काफी मिलती जुलती है। हालांकि देखिए, सिकंदर लोदी के समय से ही जो गार्डन टॉम्ब थे वो बनना शुरू हो गए थे इंडिया में। गार्डन टॉम्ब का मतलब ये होता है कि एक बड़े से गार्डन में कोई टॉम्ब बना दिया जाता है, ठीक है। हालांकि ऐसा पहली बार था जब हुमायूं के समय में जो हुमायूं टॉम्ब बनाया गया वो सिग्निफिकेंट एकदम प्रॉपर कल्चर लेकर आता है गार्डन टॉम्ब का, क्योंकि जो भी जो हुमायूं टॉम्ब बनाया गया वो बिल्कुल गार्डन के बीच में बनाया गया, एक उठे हुए प्लेटफॉर्म पे बनाया गया, और साथ ही यहां पर चार बाग स्टाइल का भी उपयोग किया गया। लास्ट लेक्चर में हमने बात की थी चार बाग स्टाइल क्या है, जहां पर एक स्ट्रक्चर के सामने चार बाग बनाए जाते हैं, चार गार्डन बनाए जाते हैं, कुछ यूं, ठीक है, ऐसे, और यहां पर कोई एक स्ट्रक्चर होता है। देखिए, पहली बार रेड सैंडस्टोन का प्रयोग किया गया जिसमें व्हाइट सैंडस्टोन को भी मिक्स किया गया। अब इन सारी बातों को आप इमेज में भी देख सकते हैं। देखिए, ये है हुमायूं टॉम्ब, आप इसे ताजमहल का प्रिकर्सर कह सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत बिल्डिंग है। ताजमहल को भी लगभग ऐसा ही बनाया गया है। अगर आप देखें, चार मीनारें आपको आसपास दिख जाएंगी, इसके अलावा वो संगमरमर का बना हुआ मिलेगा। यहाँ पर देखिए रेड, रेड सैंडस्टोन का प्रयोग किया गया। हालांकि खिड़कियों और टॉम्ब के ऊपरी हिस्सों को और खूबसूरत बनाने के लिए सफेद रंग का भी इस्तेमाल किया गया है। काफी ऊंचाई पर इसको बनाया गया है। तो हुमायूं टॉम्ब, हुमायूं टॉम्ब काफी खूबसूरत बिल्डिंग उस समय बनाई गई जिसमें हमें Mughal Architecture की एक पूरी झलक देखने को मिलती है, ठीक है। अब आइए बात करते हैं शेरशाह सूरी के बारे में, जिसके बारे में हमने बात की कि इन्होंने 1539 में चौसा के वॉर में हुमायूं को हराया और सूरवंश की स्थापना की, ठीक है। अब देखिए, यूं तो ये शासन कर रहे थे 1538 से, कहां पर, बंगाल की लोकेशन में। इन्हें जो पूरी सत्ता Delhi की मिली वो 1540 में मिली। हालांकि इनका जो रूलिंग पीरियड था वो 1538 से था। 1545 में इनकी मौत होती है। इन्होंने सिरसा में एक मॉस्क बनाया, किला ए कुहनाह। फिर से रिपीट करता हूं, किला ए कुहनाह मॉस्क बनवाया गया सिरसा की लोकेशन में। इन्होंने ग्रांड ट्रंक रोड भी बनवाई। पॉइंट टू बी नोटेड, फिर से रिपीट करता हूं, शेरशाह सूरी ने ही ग्रांड ट्रंक रोड बनवाई ताकि ट्रेड को और अच्छे से बेहतर किया जा सके। उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिटी बहुत अच्छी थी शेरशाह सूरी की, इसलिए उन्होंने एम्पायर को काफी अच्छे से बांध के रखा था। शेरशाह सूरी ने Delhi सल्तनत पीरियड में जो आर्किटेक्चरल स्टाइल थी उसको कंटिन्यू किया। क्यों किया बताइए? क्योंकि वो एक अफगान शासक थे, वो मुगल शासक नहीं थे, इसलिए उन्होंने Delhi सल्तनत की जो स्टाइल थी उसको कंटिन्यू किया। शेरशाह ने अपना खुद का भी टॉम्ब या मुसोलियम सासाराम बिहार में बनवाया।
देखिए ये जो टॉम्ब था इसको मॉडिफाई किया गया था, जैसे कि लोदी के पीरियड में जो ऑक्टोगोनल पैटर्न में चीजें बनाई जाती थी, जो आर्किटेक्चर बनाया जाता था, उसी को मॉडिफाई करके और खूबसूरत बना के इस टॉम्ब को बनाया गया। यहां पर देखिए ये है शेरशाह का टॉम्ब, जो कि देखिए ऑक्टेंगनल शेप में लोदी पीरियड में चीजें बनाई जाती थी आठ हिस्सों में। देखिए ये टर्न आपको यहां पर देखने मिलेगा। तो ऑक्टेंगनल शेप में इनका जो टॉम्ब है उसको बनाया गया है और इसके सामने बरामदे भी बनाए गए हैं, तो काफी खूबसूरत बनाया गया है। यहां पर red and dark grey stone का प्रयोग किया गया है। Point to be noted, red और डार्क ग्रे स्टोन का प्रयोग किया गया है। पुराना किला और किला कोहन मस्जिद इसके अंदर जो बनाए गए हैं ये भी शेरशाह सूरी के समय में ही तैयार किए गए। तो ये बातें कुछ शेरशाह सूरी के बारे में। आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अकबर के बारे में। अकबर का जो रूलिंग पीरियड है वो 1556 से 1605 के बीच में है। अकबर की उम्र बहुत कम थी जब उन्होंने सत्ता संभाली, क्योंकि हुमायूं की असमय मृत्यु हो गई थी। अकबर ने काफी इंटरेस्ट लिया आर्ट एंड आर्किटेक्चर को डेवलप करने में अपने पूरे शासनकाल में। इन्होंने रेड सैंडस्टोन का प्रयोग किया, जो कुछ भी आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट इन्होंने किया। इसके अलावा इन्होंने तुदोर आर्क का प्रयोग किया, जो कि फोर सेंटर्ड आर्क होता था। तुडोर आर्क को अगर आप समझना चाहें तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि एक जो आर्क आपको देखने को मिलेगा उसमें एक्चुअली में चार आर्क का मिक्सचर होगा। जो आर्क आपको दिखेगा वो कुछ यूं दिखेगा। देखिए अब इसमें चार आर्क कैसे होता है। एक आर्क तो ये है, एक आर्क और दो आर्क ये है, लेकिन ये जो झुकाव है, ये झुकाव जो है इसे बनाने के लिए दो और आर्क का प्रयोग किया जाएगा, जिसमें एक आर्क कुछ यूं जाएगा और एक यूं जाएगा। तो ये चार छोटे-छोटे आर्क मिलकर जो एक आर्क बनाते हैं इसे ही हम कहते हैं Tudor arc, four centred arc. तो इस स्टाइल को भी अपनाया गया अकबर के द्वारा, और ये जो आर्क की स्टाइल थी ये काफी खूबसूरत बना देती थी किसी भी बिल्डिंग को। ठीक है, अब देखिए इनके द्वारा हम जो बातें करेंगे वो दो चीजों के बारे में बातें करेंगे। एक तो हम आगरा फोर्ट के बारे में बात करेंगे जो कि आगरा में बनाया गया, और आगरा के नजदीक ही फतेहपुर सीकरी शहर बसाया गया, उसमें भी बहुत सारे आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट देखने को मिलते हैं। तो बहुत सारी बिल्डिंग्स जो बनाई गई वो आगरा फोर्ट के अंदर ही बनाई गई, तो हम उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। देखिए आगरा फोर्ट जो बनाया गया वो रेड सैंडस्टोन से बनाया गया, बहुत अच्छी बात है, लाल बलुई पत्थर का प्रयोग किया गया। इसके अलावा इसे यमुना नदी के किनारे बनाया गया ताकि पानी की कमी ना पड़े। देखिए मैं आपको एक बात बताना चाह रहा था, वो ये है कि अकबर को बड़ी इच्छा थी कि वो फतेहपुर सीकरी में अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल बनाए और अपना सारा काम वहीं से करे, लेकिन फतेहपुर सीकरी में पानी की कमी थी, इसी वजह से उसने जो अपनी कैपिटल थी उसको आगरा शिफ्ट किया। और आगरा चूंकि यमुना नदी के किनारे था इसीलिए आगरा फोर्ट को भी यमुना नदी के किनारे ही बनाया गया था, वहां पर पानी की कोई कमी नहीं थी, इस वजह से वहां पर उनकी कैपिटल अच्छे से काम कर सकती थी। आगरा फोर्ट को बनाने का काम 1565 में शुरू हुआ और यह काम 1574 में कंप्लीट हुआ, बिल्कुल उसी साल जिस साल फतेहपुर सीकरी का काम कंप्लीट हुआ। ठीक है, देखिए ये पहला कंस्ट्रक्शन था जो कि अकबर के समय में शुरू हुआ, ठीक है। Most of the structures present inside the fort were done during the reign of Shahjahan. देखिए, आगरा फोर्ट के अंदर बहुत अच्छी अच्छी खूबसूरत स्ट्रक्चर्स और बिल्डिंग्स आपको मिलेंगी, लेकिन उनमें से ज्यादातर शाहजहां ने बनवाई। अकबर ने एक स्ट्रक्चर तो तैयार किया आगरा फोर्ट का, लेकिन जो और बिल्डिंग्स उसके अंदर बनी वो शाहजहां के द्वारा डेवलप की गई। उसके अंदर जो कुछ बिल्डिंग्स हैं उनका अगर मैं आपको नाम बताऊं तो वो है मोती मस्जिद, शाहजहां ने ही बनवाई थी, दीवाने आम, दीवाने खास। देखिए, अब आप सोच रहे होंगे कि दीवाने आम और दीवाने खास, अगर आप कभी लाल किला घूमने गए हों, अगर आपने Delhi की विजिट की है तो नहीं की है तो आप भविष्य में जरूर करिएगा, और करिएगा तो लाल किला भी देखने जाइएगा, जैसे कि हर कोई जाता है, तो वहां पर भी आपको दीवाने आम और दीवाने खास देखने को मिलेगा। तो आगरा फोर्ट में भी दीवाने आम दीवाने खास है। एक्चुअली में दीवाने आम और दीवाने खास लगभग हर किले में हुआ करता है। क्यों? क्योंकि राजा का अपना एक स्थान होता है जहां पर वो कुछ आम लोगों से मिलते हैं, अपनी प्रजा से मिलते हैं, और कुछ प्राइवेट मीटिंग्स होती हैं जो कि दीवाने खास में होती हैं। तो जो वो उनकी मीटिंग का प्लेस होता है उसी के बेसिस पे लगभग हर फोर्ट में दीवाने आम और दीवाने खास होता है। As well as Agra fort में भी दीवाने आम और दीवाने खास था। हालांकि ये दोनों ही बिल्डिंग्स, दीवाने आम जहां पर वो आम जनता से मिलते थे और दीवाने खास जहां पर प्राइवेट ऑडियंस से बात की जाती थी, ये दोनों ही शाहजहां के द्वारा बनवाए गए थे आगरा फोर्ट के अंदर। इसके अलावा जहांगीरी महल और शीश महल भी आपको आगरा फोर्ट के अंदर ही देखने को मिलेगा। जो गार्डन्स आगरा फोर्ट में बनाए गए हैं उनको चार बाग स्टाइल में बनाया गया है। पॉइंट टू बी नोटेड, चार बाग स्टाइल में बनाया गया है और अकबर के समय में ही इन्हें बनाया गया था। चार बाग स्टाइल काफी पसंद थी अकबर को, ठीक है। इसके अलावा मैंने आपको लास्ट लेक्चर में यह भी बताया था कि जो ताजमहल बना है वहां पर भी चार बाग स्टाइल का प्रयोग किया गया है। आगरा फोर्ट का अगर मैं आपको एक ओवरव्यू देना चाहूं कि कैसे आगरा फोर्ट बना है, देखिए ये पूरी लोकेशन है जहां पर आगरा फोर्ट इस पूरे एरिया में बना है और इसके अंदर कई सारी बिल्डिंग्स बनी हैं। दो महत्वपूर्ण दरवाजे हैं आगरा फोर्ट में। पहला दरवाजा जिसे Delhi गेट बोला जाता है वो यहाँ पर है और दूसरा दरवाजा जिसे लाहौर गेट बोला जाता है वो यहाँ पर है। कुछ अंदर जो स्ट्रक्चर्स बनाए गए हैं उनके बारे में बात करूं तो इस लोकेशन पे जो आपको दिख रहा है स्ट्रक्चर, यह है म्यूजिक हॉल, ठीक है। और यहाँ पर जो लोकेशन आपको दिख रही है दैट इज दीवाने आम, ये दीवाने आम है। यहाँ पर पीछे ये स्ट्रक्चर है रंग महल, ठीक है। और यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये स्ट्रक्चर है दीवाने खास, जहां पर प्राइवेट मीटिंग हुआ करती थी। मोती मस्जिद जिसका लेक्चर मैंने लास्ट स्लाइड में किया था, प्रीवियस स्लाइड में किया था, वो यहां पर है। यहां पर है मोती मस्जिद। तो ये कुछ स्पेसिफिक लोकेशन है जो कि आगरा फोर्ट में कहां कहां है वो मैंने आपको दिखाने का प्रयास किया। आप आगरा जाएं और आपको समय मिले तो आप आगरा फोर्ट घूमिएगा, काफी बड़ी लोकेशन में है, लगभग ढाई किलोमीटर का एरिया ये आगरा फोर्ट कवर करता है। बहुत सारी खूबसूरत बिल्डिंग्स आपको देखने को मिलेंगी आगरा फोर्ट के अंदर, ठीक है। अब देखिए ये एक ओवरव्यू है आगरा फोर्ट का जो कि मैं आपको ऊंचाई से दिखाने का प्रयास कर रहा हूं। यहां पर देखिए आप नदी को देख सकते हैं, यमुना रिवर को देख सकते हैं। तो आगरा फोर्ट काफी खूबसूरत है, आप देख सकते हैं। और जिस चारबाग स्टाइल की मैंने बात की थी आगरा फोर्ट के अंदर, देखिए यहां पर एक छोटी सी लोकेशन चारबाग स्टाइल की दिख रही है। ये एक, दो, तीन और चार, ये चारबाग स्टाइल यहां पर आप देख सकते हैं। अब आइए बात करते हैं फतेहपुर सीकरी की। फतेहपुर सीकरी एक इंडो इस्लामिक Architecture का अच्छा नमूना आप इसे कह सकते हैं, जिसको अकबर के द्वारा डेवलप किया गया। फतेहपुर सीकरी एक शहर को आगरा से नजदीक में ही है।
इसे शेख सलीम चिश्ती की याद में बनवाया गया था। शेख सलीम चिश्ती के बारे में आपको बता दूं कि अकबर की कई सारी संतानें होती थी, लेकिन वो जिंदा नहीं बचती थी, वो मर जाती थी। शेख सलीम ने अकबर से कहा या उनको ऐसा प्रेडिक्ट किया, उनके बारे में बताया कि आपके तीन बच्चे होंगे जो कि बचेंगे और आपके साम्राज्य को आगे बढ़ाएंगे। जब ऐसा होता है तो फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया जाता है शेख सलीम की याद में, उनके सम्मान में अकबर के द्वारा। इसका काम पंद्रह सौ उनहत्तर में शुरू किया गया और महज पांच सालों में फतेहपुर सीकरी का काम पूरा किया गया पंद्रह सौ चौहत्तर में। ये बिल्कुल वही साल था जिस साल आगरा फोर्ट का काम भी कंप्लीट हुआ था। ठीक है, अब देखिए फतेहपुर सीकरी एक टाउन है जो कि काफी प्लान्ड है, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है, consisting public building and private residence. वहां पर आम जनता भी रहती है, कई सारी पब्लिक बिल्डिंग्स को भी बनाया गया। ठीक है, और यहाँ पर फतेहपुर सीकरी में भी आपको कई सारे खूबसूरत स्ट्रक्चर्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि बुलंद दरवाजा बहुत ही फेमस स्ट्रक्चर है, पंचमहल, जोधाबाई पैलेस, सलीम चिश्ती का टॉम जिसको अकबर ने बनवाया था। वो सलीम चिश्ती को अपना गुरु मानते थे, अपने आप को शिष्य मानते थे उनका। सलीम चिश्ती एक सूफी सेंट थे। इबादत खाना बनवाया गया फतेहपुर सीकरी में ही, जहां पर वो कई सारे धर्मों के जो विद्वान थे उनसे मिलते थे, वहां पर बहस होती थी इबादत खाने में। तो ये कई सारे स्ट्रक्चर्स हैं जो आपको फतेहपुर सीकरी में देखने को मिलेंगे। ठीक है, देखिए यहां पर मैं आपको बुलंद दरवाजा दिखाने का प्रयास कर रहा हूं, काफी खूबसूरत बिल्डिंग है बुलंद दरवाजा। और ये है पंचमहल। पंचमहल एक फाइव स्टोरी बिल्डिंग है जो कि हाईएस्ट बिल्डिंग और इंप्रेसिव स्ट्रक्चर है फतेहपुर सीकरी के लोकेशन में। यहां पर देखिए हिंदू सिस्टम को भी थोड़ा बहुत एडॉप्ट किया गया है। ट्रिबेट स्ट्रक्चर है ये। ट्रिबेट स्ट्रक्चर का मतलब ये होता है कि एक हॉरिजॉन्टल पत्थर रख के बिल्डिंग को बनाया जाता है, मतलब ऐसे करके ऐसे पत्थर रख के, तो बिल्कुल इसी स्टाइल में बनाया गया। देखिए ये पिलर्स है, पिलर्स के ऊपर ये एक ट्रिबेट रखा गया है और उसके ऊपर बिल्डिंग को बना दिया गया है, तो ये ट्रिबेट स्टाइल है। इसके अलावा पिलर बरामदा आपको देखने को मिलेगा। यहां पर इस स्टाइल में आपको हिंदू इन्फ्लुएंस और बुद्धिस्ट इन्फ्लुएंस दोनों देखने को मिलेगा। हिंदू इन्फ्लुएंस क्या, जैसे कि आप पिलर्स के साथ यहाँ कुछ ब्रैकेट देख सकते हैं। ये ब्रैकेट जिन्होंने सपोर्ट दिया है इस ऊपर के छज्जे को, तो ये जो ब्रैकेट बनाने का तरीका है ये हिंदू इन्फ्लुएंस है। अगर आप बुद्धिस्ट इन्फ्लुएंस की बात करें तो जो डोम्ड पवेलियन यहाँ पर ऊपर बनाया गया, देखिए एक डोम के नीचे जो पवेलियन बनाया गया है ये बुद्धिस्ट विहारों में प्रयोग किया जाता है। प्लस ये जो झुकाव आप देख रहे हैं ये भी आपको बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्री में देखने को मिल जाएगा। तो ये बुद्धिस्ट इन्फ्लुएंस आप कह सकते हैं। पंचमहल में दोनों का इन्फ्लुएंस आपको फतेहपुर सीकरी में देखने को मिल सकता है। देखिए यहाँ पर शेख सलीम चिश्ती का मकबरा आप देख सकते हैं जो कि आपको यहाँ पर सफेद दिख रहा है। एक्चुअली में इसे रेड सैंडस्टोन से बनाया गया था अकबर के द्वारा, लेकिन बाद में इसे जो उनके आने वाले रूलर्स थे, फर्दर रूलर्स थे, उन्होंने इसे सफेद रंग में कन्वर्ट कर दिया, संगमरमर का इस्तेमाल किया गया, इसे और खूबसूरत बना दिया गया। तो ये शेख सलीम चिश्ती का मकबरा है जो कि फतेहपुर सीकरी में ही स्थित है। और रेड सैंडस्टोन का जो स्ट्रक्चर है वो आपको आसपास दिख भी जाएगा। देखिए ये जो स्ट्रक्चर्स हैं ये अभी भी रेड, रेड सैंडस्टोन के ही बने हुए हैं। हालांकि जो मेन मकबरा था उसे संगमरमर से परिवर्तित कर दिया गया है बाद आने वाले सुल्तानों के द्वारा, राजाओं के द्वारा। ठीक है, अब आइए बात करते हैं दीवाने खास की। दीवाने खास जो कि फतेहपुर सीकरी के किले के अंदर स्थित है। इसमें देखिए ये एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है।
जहां पर प्राइवेट ऑडियंस आकर अपने राजा से मिल सकते थे, बातचीत कर सकते थे। ये एक स्क्वायर चैम्बर है जहां पर तीन ओपनिंग है, मतलब तीन दरवाजे हैं, ठीक है। थ्रू आउट वेंटिलेशन होता रहे इसके लिए आमने सामने खिड़कियों को बनाया गया है ताकि ठंडा रहे ये पूरे बिल्डिंग, गर्मी ना हो, क्योंकि बहुत सारे लोग एक साथ आ सकते हैं चूंकि ये प्राइवेट ऑडियंस है, प्राइवेट हॉल है। इसके अलावा देखिए चार्मिंग बालकनी बनाई गई है जो कि सर्कुलर टॉप में सपोर्ट करती है। यहाँ पर देखिए बहुत अच्छी बालकनी बनाई गई है ऊपर टॉप में। तो ये कुछ, इसके अलावा एक और हिंदू इन्फ्लुएंस की बात करें तो देखिए यहाँ पर भी ब्रैकेट का इस्तेमाल किया गया है। ये ब्रैकेट आप देख रहे हो ना, इसको सपोर्ट किया गया है, ऊपर वाले छज्जे को सपोर्ट करने के लिए ब्रैकेट्स का इस्तेमाल किया गया है। तो ये दीवाने खास के बारे में हमने चर्चा की। अब आइए बात करते हैं जहांगीर के बारे में। जहांगीर जिसने रूल किया 1605 से 1627 के पीरियड में। देखिए इनके रेन में जो आर्किटेक्चर था इसने बैक सीट लिया, मतलब थोड़ा कम डेवलप हुआ। कारण क्या था? क्योंकि जहांगीर को बहुत ज़्यादा रुचि पेंटिंग में थी, वो जो आर्किटेक्चर था उसको बहुत ज़्यादा तवज्जो देते नहीं थे, इसलिए पेंटिंग तो खूब फ्लरिश हुई, लेकिन आर्किटेक्चरल वर्क जो थे वो बहुत ज़्यादा फ्लरिश नहीं हुए। तो पेंटिंग में जब हम बात करेंगे तो हम स्पेसिफिकली जहांगीर के बारे में बात करेंगे, क्योंकि जहांगीर ने पेंटिंग पे काफ़ी अच्छा काम किया था। However he oversaw the construction of some noteworthy monuments including Akbar tomb in Sikandra. इन्होंने अकबर का टॉम सिकंदरा में बनवाया। कुछ काम इन्होंने किए, ऐसा नहीं कि बिल्कुल काम नहीं हुआ, कुछ तो काम हुआ। अकबर का टॉम सिकंदरा में बनवाया गया। उन्होंने लाहौर में अपना खुद का भी टॉम बनवाया, जिसका जो एक्सटीरियर था वो काफ़ी रिचली डेकोरेटेड था। पेत्रादुरा का प्रयोग किया गया। पेत्रादुरा के बारे में मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर दीवारों में कार्विंग करके कुछ जो प्रेशियस मेटल्स या फिर पत्थर होते थे उनको जड़ दिया जाता था। फर्दर इन्होंने कई सारे गार्डन भी बनवाए, जैसे कि शालीमार बाग जो कि डल लेक के पास बनवाया गया है कश्मीर में, और इन्होंने लाहौर में मोती मस्जिद भी बनवाई, ठीक है। यहाँ पर ये देखिए, ये टॉम्ब ऑफ जहांगीर है, काफी खूबसूरत बिल्डिंग है, तो इसे आप इमेज में देख सकते हैं। अब आइए शाहजहां की बात करते हैं, जिन्होंने शासन किया 1628 से सोलह के पीरियड में। इन्होंने कई सारे अच्छी अच्छी बिल्डिंग्स बनवाई और उसमें जो सबसे फेमस नाम आप जानते हैं that is Taj Mahal. Shahjahan मतलब ताजमहल, ताजमहल जिसको उन्होंने अपनी बीवी मुमताज महल की याद में बनवाया था। ताजमहल एक स्क्वायर टॉम्ब है। वैसे तो आप सभी लोग ताजमहल के बारे में जानते हैं, तो यहाँ पर बताना तो एक फॉर्मेलिटी ही होगी, लेकिन फॉर्मेलिटी में भी बताना जरूरी है। ये एक स्क्वायर टॉम्ब बिल्डिंग है जो कि एक ऊंचे टेरेस पे बनाई गई है। बहुत ऊंची ऊंची मीनारें बनाई गई हैं चार, उसके चारों तरफ। बिल्कुल हुमायूं के टॉम्ब की तरह जो टॉम चैम्बर है वो ऑक्टोगोनल है, मतलब अष्टभुजाकार है, ठीक है। इसके अलावा देखिए ग्रेसफुल डबल डोम का प्रयोग किया गया है। डबल डोम के बारे में हमने लास्ट सेक्शन में बात की थी, मतलब एक डोम के ऊपर ही दूसरा डोम बना दिया जाता है जिससे ऊंचाई बिल्डिंग की बढ़ जाती है। मार्बल का प्रयोग किया गया। इसके पहले ज्यादातर बिल्डिंग्स में रेड सैंडस्टोन का प्रयोग किया जाता था। मार्बल का प्रयोग किया भी जाता था तो पार्शियली किया जाता था, कंप्लीटली नहीं किया जाता था। और यहाँ पर इन्होंने कंप्लीटली मार्बल का प्रयोग किया गया ताजमहल में। ब्यूटीफुल इनले वर्क किया गया है, प्रेसियस मल्टी कलर स्टोन्स का प्रयोग किया गया है, पेत्रादुरा स्टाइल का प्रयोग किया गया है। मैंने लास्ट सेक्शन में बताया था कि ताजमहल में पेत्रादुरा स्टाइल का प्रयोग किया गया है। कई सारे प्रेशियस मेटल्स आपको ताजमहल में जड़े हुए मिल जाएंगे। इसके अलावा एरेबेस्क पैटर्न का भी इस्तेमाल किया गया है। एरेबेस्क पैटर्न के बारे में लास्ट सेक्शन में बताया था, भूले तो नहीं ना आप लोग। जैसे कि मैंने बताया था एक टहनी में से कई सारी ऐसे टहनी निकलती रहती हैं और एक खूबसूरत सी स्टाइल बन जाती है, ठीक है। तो इसका भी प्रयोग किया गया है। हालांकि मैंने तो खूबसूरत नहीं बनाया है, बट एक्चुअली में जो एरेबेस्क पैटर्न होता है वो काफ़ी खूबसूरत होता है। शाहजहां ने देखिए कई सारे नंबर ऑफ एलिगेंट खड़े किए, बहुत अच्छी अच्छी डेकोरेटिंग बिल्डिंग्स खड़ी की, जैसे कि रेड फोर्ट, उसका नाम लेना बनता है, खास महल, इसके अलावा दीवाने खास, मोती मस्जिद, जामा मस्जिद Delhi में, इसके अलावा जामी मस्जिद आगरा में, जिसे 1648 में उन्होंने अपनी बेटी जहानारा बेगम की याद में बनवाया था। वजीर खान मॉस्क बनाया गया लाहौर में 1634 में। तो ये कुछ और बिल्डिंग्स हैं जिनके बारे में आपको जानना चाहिए। देखिए ये ताजमहल की बिल्डिंग्स है, आप लोग वैसे भी ताजमहल को पहले कई बार देख चुके हैं। अब आइए बात करते हैं रेड फोर्ट की, लाल किला। लाल किला देखिए 1638 में शाहजहां ने जब अपनी कैपिटल को आगरा से Delhi में शिफ्ट किया तो उन्होंने वहां पर रेड फोर्ट बनवाया, लाल किला बनवाया। इसका काम 1639 में स्टार्ट कर दिया गया और 9 साल लगे थे लाल किला को कंप्लीट होने में। रेड फोर्ट एक इरेगुलर ऑक्टेगनल पैटर्न में बनाया गया है, दीवारों को और गेट्स को, मतलब बहुत रेगुलर पैटर्न इस्तेमाल नहीं किया गया है। हालांकि अष्टभुजाकार बिल्डिंग्स का प्रयोग किया गया है, रेड सैंडस्टोन का प्रयोग किया गया है, इसीलिए तो इसे लाल किला बोलते हैं। हालांकि मार्बल का भी इस्तेमाल किया गया है कई कई जगहों पर सजावट के लिए। यहाँ पर देखिए दीवाने आम आपको मिल जाएगा, जहाँ पर मार्बल की कैनोपी बनाई गई है, ऑर्नामेंटल काफी अच्छी सजावट की गई है, पैथरादुरा का भी प्रयोग किया गया है, पेंटिंग्स भी बनाई गई हैं। तो ये सारी बातें लाल किला के बारे में। देखिए जो मैं कह रहा था कि संगमरमर का प्रयोग किया गया है, इसके ऊपर जो आप डोम देखिए, यहाँ पर देखिए संगमरमर का इस्तेमाल किया गया है और इन डोम के ऊपरी हिस्सों को भी सजावट के लिए संगमरमर से बनाया गया है। इसके अलावा अगर आप अंदर देखिए दीवाने खास की बात करें तो दीवाने खास में संगमरमर का बहुत ज़्यादा प्रयोग किया गया है। दीवाने खास एक ऐसी बिल्डिंग थी जहां पर वो अपने कुछ प्राइवेट मीटिंग किया करते थे, अपने मिनिस्टर से बात किया करते थे। हाईली डेकोरेटेड पिलर्ड हॉल है ये दीवाने खास, बहुत ही अच्छी बिल्डिंग है। अगर आप लाल किला में कभी भी जाएंगे तो अंदर आप इसे देख सकते हैं। देखिए जो पिलर्स हैं यहाँ पर पेत्रादुरा का प्रयोग किया गया है, ऑर्नामेंटेशन। हालांकि अब तो वो मेटल्स आपको कम ही देखने को मिलेंगे, ज़्यादातर मेटल्स निकाल लिए गए हैं या फिर जो प्रेशियस पत्थर थे उन्हें निकाल दिया गया है, बिकॉज इन्हें विजिट के लिए खोल दिया गया है तो थोड़ा सा खतरा रहता है। बट फिर भी आपको वो टेक्निक यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। जो अपर पोर्शन है वो काफ़ी गिल्डेड है, पेंटेड है, ठीक है। मार्बल डाइस का प्रयोग किया गया है। और देखिए यहाँ पर एक समय में फेमस पिकाक थ्रोन भी रखा गया था, जो अब वहां पर आपको एब्सेंट मिलेगा, वो जगह आपको खाली मिलेगी। जो मयूर सिंहासन था वो दीवाने खास में ही रेड फोर्ट में रखा गया था। ये भी माना जाता है कि जो मयूर सिंहासन था उसी पर कोहिनूर हीरा भी जड़ा गया था। हालांकि इसके एविडेंसेस कम हैं, वो मयूर सिंहासन पर जड़ा गया था या फिर नहीं जड़ा गया था, बट वो मुगलों के पास था, इसके पूरे एविडेंस हैं। मोहम्मद शाह जो कि लेटर मुगल पीरियड के एक शासक थे, काफी कमजोर शासक थे, 1739 में नादिर शाह ने जब अटैक किया था Delhi पे मोहम्मद शाह के समय में, तो उन्होंने मोहम्मद शाह को हराया था और उन्होंने इस मयूर सिंहासन को वो अपने साथ ले गए थे, एज वेल एज वो कोहिनूर हीरे को भी अपने साथ ले गए थे। तो ये कहानी है मयूर सिंहासन के बारे में, बस इतनी सी बातें इंपॉर्टेंट थी, ठीक है। अब आइए बात करते हैं औरंगजेब की। औरंगजेब जिसने शासन किया सोलह सौ अट्ठावन से 1707 के पीरियड तक, उन्होंने देखिए वो ऐसा मानते थे कि ये बिल्डिंग्स बनवाना या फिर आर्ट को डेवलप करना ये इस्लाम के खिलाफ है, तो उनके समय में बहुत कुछ डेवलपमेंट हो नहीं पाया, Architecture बहुत अच्छा ग्रो नहीं किया। हालांकि बीबी का मकबरा बनवाया गया जो कि उनकी वाइफ बेगम राबिया दुरानी की याद में बनवाया गया था। आप इसे एक पुअर रेप्लिका भी बोल सकते हैं ताजमहल का। ताजमहल की तरह ही बनवाया गया था, लेकिन उतना सिग्निफिकेंट, उतना खूबसूरत तो ये बीबी का मकबरा नहीं है। फिर भी आप इमेज में देखिए, लगभग ताजमहल के स्टाइल को कॉपी किया गया है। चार मीनारें भी बनवाई गई हैं, स्ट्रक्चर भी लगभग सेम है, थोड़ा सा अंतर है, फिर भी ये ये भी जो मकबरा है ये भी काफ़ी खूबसूरत है। ठीक है, यहाँ पर देखिए हमारा जो लेक्चर है वो समाप्त हो रहा है। अगर आपको ये वीडियोज़ यूजफुल लगती हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपका दिल करे तो आप शेयर भी करिएगा। Thanks for watching this discussion, thanks a lot.